Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, यहाँ पर इवनिंग का टाइम था बट मैं ये सुबह एडिट कर रही हूँ, इसी वजह से आपको गुड मॉर्निंग विश कर दिया। तो यहाँ पर हो रही है dinner की तैयारी। बर्थडे पे इनका फेवरेट dinner बन रहा है और dinner ऑलमोस्ट बन ही गया है क्योंकि आज है उनका बर्थडे और बर्थडे का व्लॉग इतने दिन बाद आया है तो उसके लिए सो सॉरी डियर, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गई थी कामों में। और आप लोगों को तो पता ही है कि मेरे घर पर रिनोवेशन चल रहा है तो उसके चक्कर में बहुत ज़्यादा बिज़ी हो जाती हूँ यार, मतलब पता नहीं। और एक रूम में क्या व्लॉगिंग करना मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या व्लॉगिंग करें। तो ये खाना बना है बर्थडे के दिन, ये रबड़ी बनी है, पनीर की सब्जी है, उसके बाद रोटी, चावल और ये दही है, मतलब रायता है, बूंदी का रायता मैंने बनाया था। और इनको रबड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है, इसी वजह से रबड़ी आज स्पेशली बनी है इनके लिए। और ये जो है मैंने आपको बताया था कि केक माही बनाने वाली है, तो ये केक माही ने बनाया था और इसका बेस के साथ सारा कुछ माही ने बनाया था। थोड़ा उल्टा पुल्टा हो गया है बट उसके लिए मतलब छोटी बच्चों को क्या आता है यार, फिर भी उसके एज में उसने बहुत अच्छा बनाया है। और ब्लैक फॉरेस्ट केक बनाया था उसने ये, और सिर्फ decoration बाकी था तो मैंने सोचा चलो मैं decoration भी कर देती हूँ इसका। आ, इस पर मैं चेरीज़ लगा रही हूँ और उसके बाद मैं उस पर डार्क कंपाउंड क्रश करके डालूँगी। मैंने सोचा था कि इसका जो पूरा वीडियो है जो उसने बनाया है वो आपके साथ शेयर करूँगी, बट मेरी फ्रेंड्स आती आप बाद में देख ही लेना, तो इसी वजह से मैं कुछ भी शेयर नहीं कर पाई। और माही को भी मतलब इतना कुछ हुआ नहीं, जो बनाया उसने वो बना लिया जल्दी जल्दी और बस इस तरह से उसने डेकोरेट किया। फिर बाद में यस बनाया था वो अंदर, तो यस को डेकोरेट कर रही थी, बट उसके बाद मैंने ये जो ब्लैक कंपाउंड है ना वो उसके ऊपर ऐसे ही डाल दिया, तो वो ना यस ढक गया था उसके बीच में। तो इस तरह से हम लोगों ने ये ब्लैक फॉरेस्ट केक को डेकोरेट किया था। इसके बाद ये केक कट करेंगे और केक कट करने के टाइम भी ना मतलब आपको क्या बताऊँ, घर पे कहीं जगह नहीं है इतना। और बेडरूम में पहले केक कट किया था, इसीलिए बेडरूम में भी इतना सारा गलाटा पड़ा था। आ, मेरी फ्रेंड्स वगैरह आई थी ना तो हम लोग वहाँ पर ही बैठे थे, तो इसी वजह से वहाँ पर भी बहुत सारा गलाटा था, तो हम लोगों ने किचन में ही केक कट किया। इसी तरह से हम लोग दिन निकाल रहे हैं, जल्दी ये काम ख़त्म हो जाए, मतलब जल्दी जल्दी से ये काम करे और जल्दी से ये काम ख़त्म हो जाए ताकि मैं अच्छे से प्रॉपर डेली वीडियोस बना पाऊँ। और आप लोगों ने इतने सारे कमेंट्स किए और इतने सारे मैसेजेस किए इंस्टा पे, तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो आपको बता देती हूँ कि क्या चल रहा है मेरी लाइफ में। मैं इतने दिनों से रेगुलर व्लॉगिंग नहीं कर रही हूँ तो उसका रीज़न यही है कि अब तो कुछ भी नहीं हो पा रहा है यार, मतलब मैं क्या बताऊँ आपको। लिविंग रूम भी ऐसे ही मेसी पड़ा है, ऊपर का भी ऐसे ही, मतलब सामान रखने के लिए भी जगह नहीं है। सोफ़ा बाहर का बाहर ही रखा है अभी तक हम लोगों ने, उसमें बारिश भी हो रही है तो सोफ़ा ख़राब अभी लग रहा है, बट उसको प्लास्टिक से ढका हुआ है हम लोगों ने, इसी वजह से वो सोफ़ा मतलब उसको पानी नहीं लग रहा है बारिश का। बट क्या करें, हम लोगों को जल्दी ये ख़त्म करना है सारा मतलब जल्दी जल्दी काम हो जाए और जल्दी से हम लोग अपने रूटीन में आ जाए तो बस यही करना है अब। और हम लोग बोल रहे हैं उन्हें कि जल्दी जल्दी काम ख़त्म करो, बट उनका भी क्या कर सकते हैं, वो थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है। और हाँ अभी कलरिंग का काम चल रहा है, कलरिंग हो रही है, बट ना पीओपी जो है मतलब जो फॉल सीलिंग है वो हमारे लिविंग रूम में भी बाकी है और किचन में भी बाकी है, क्योंकि ये तो दोनों हम लोग खाली नहीं कर सकते जल्दी से, क्योंकि ऊपर के रूम जब तक कंप्लीट नहीं होती ना, ऊपर के रूम में हम लोग को शिफ्ट होना है, उसके बाद हम लोग ये नीचे का खाली करेंगे, तो इसी वजह से सारा कुछ हो रहा है ये। और बस यही बाकी है और आपको दिखा दूँगी मैं, वैसे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, बीच बीच में दिखाती जाऊँगी। बट आप ही सोचो कि किचन थोड़ा सा ही है, मतलब किचन को मुझे पूरा क्लीन करना पड़ता है। वो लोग जब वो करते हैं ना, जब घसाई करते हैं या कुछ कहते हैं, उसकी धूल इतनी बैठ जाती है किचन में। जब मुझे किचन यूज़ करना होता है ना, तब मुझे किचन पूरा क्लीन करना होता है और उसके बाद मुझे आ, मतलब खाना बनाना होता है, तो इसी वजह से मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ और उसके चक्कर में ना व्लॉगिंग नहीं हो पाती है। तो आप प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिए कुछ दिन, कुछ दिनों की बात है, अभी कुछ दिनों के बाद अपने रूटीन में मैं आ जाऊंगी, तो फिर आपको अच्छे अच्छे व्लॉग देखने के लिए मिलेंगे और रेगुलर व्लॉग देखने के लिए मिलेंगे। तो मैं रेगुलर व्लॉगिंग करने वाली हूँ उसके बाद। और अभी भी मेरा मन करता है रेगुलर व्लॉगिंग करने का, बट क्या कर सकते हैं, इतना क्लीनिंग क्लीनिंग क्लीनिंग, सारी जगह धूल धूल धूल। अभी भी आपको बैकग्राउंड में ब्लर ब्लर दिख रहा होगा, इसमें कुछ धूल बैकग्राउंड है ये, और इन्होंने धूप बत्ती भी जलाई थी, उसका भी ये थोड़ा सा ब्लर ब्लर दिख रहा है आपको, धुआं धुआं सा दिख रहा है, तो वो उसका है। थोड़ा सा क्लियरिटी में फ़र्क पड़ेगा, बट आप एडजस्ट कर लीजिए। अभी कुछ दिन तो आपको ऐसे ही मेसी दिखेगा मेरा घर और ऐसे ही आपको थोड़े से क्लियरिटी में भी फ़र्क दिखेगा। तो ये माही की ट्यूटर है, वो तो मेरे फ्रेंड्स थी दोनों, आपको पता ही है, मतलब वो फ्रेंड थी मेरी और उसकी वो सिस्टर है छोटी, और ये माही की ट्यूटर है, तो ये घर पे पढ़ाने के लिए आती है माही को। माही की रूम भी बन रही है, तो फ़िलहाल तो वो अभी नीचे वाली बेडरूम में ही पढ़ाती है उसे। और ये है आज का dinner. तो dinner में आज बना है पनीर, राइस, और ये बूंदी का रायता, रबड़ी और रोटी, पापड़, और ये है श्रीखंड। चलिए अभी हम लोग dinner कर लेते हैं, आप भी आ जाइए dinner करने। ये है आज का यम्मी सा dinner. dinner हो जाने के बाद तो मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई और आपके साथ कुछ भी शेयर नहीं कर पाई उस दिन का। फिर मेरी फ्रेंड्स वगैरह चली गई घर पे और उसके बाद फिर हम लोगों ने रेस्ट की, कुछ भी उस दिन शूट नहीं किया क्योंकि बाकी का मतलब वो लोग काम करके चले गए थे उस दिन भी, उनको छुट्टी नहीं थी काम करने वालों को, तो इसीलिए वो भी काम करके चले गए थे। तो उसके बाद तो कुछ भी नहीं हुआ। तो ये है नेक्स्ट डे का। तो ये हम जा रहे हैं सिलेक्ट करने, मतलब वहाँ पर देखने जा रहे हैं वो लोग, एक एक रूम का ले रहे हैं ना, तो मतलब जो बेस है वो सारे रूम का ले रहे हैं, बट जो मेन है टेक्सचर वाला पेंट या कुछ, तो वो एक एक रूम का ले रहे हैं। मतलब जो एक रूम क्लियर हो जाए उसके बाद दूसरा पेंट लाएंगे, ऐसे करके। तो ये है पेंट की शॉप, यहाँ पर हम लोग आए हैं। और हाँ, आप लोग पूछ रहे थे ना कि केक का सामान मैंने कहाँ से लिया है, तो आप देख सकते हो वो पेंट की शॉप के बाजू में जो शॉप है तो वो हिंदुस्तान ड्राई फ्रूट्स है तो वहाँ पर ही आपको सारा केक का सामान मिल जाएगा। जो अमरावती से है वो मुझे पूछ रहे थे कि केक का सामान कहाँ से लिया है तो वो हिंदुस्तान ड्राई फ्रूट से लिया है। वहाँ पर आपको सारा केक का सामान मिल जाएगा केक बनाने का तो आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। घर आते उन्हें डोमिनो से पिज़्ज़ा लाया था बच्चों के लिए तो वो हाँ, वही खा रहे हैं मतलब एक वही खाने की तैयारी है। एक्चुअली उधर से आने के बाद पहले ही उन्होंने कुछ लाने के लिए बोला था बाहर से, क्योंकि अभी बाहर का कुछ खा ही नहीं रहे हैं तो हमने सोचा कि बाहर का दूसरा कुछ लाने से अच्छा है। थोड़ा डोमिनोज़ में वो सेफ्टी का ध्यान रखते हैं तो इसीलिए ये डोमिनोज़ से पिज़्ज़ा लाया है उनके लिए। और एक कॉर्न पिज़्ज़ा था और एक था पनीर पिज़्ज़ा। तो ये दो पिज़्ज़ा लाए थे बच्चों के लिए। पहले उनके हैंड सैनिटाइज़ कर रहे हैं, क्योंकि अधिक देखो आपको स्टेप्स भी दिखा रहा है हैंड सैनिटाइज़ करने का। और आप बताइए आप कैसे हो सब? मैं तो अच्छी हूँ बट सिर्फ इसकी वजह ही व्लॉगिंग नहीं कर पाई हूँ। ये सिर्फ ये सब कुछ ख़त्म हो जाने के बाद मैं रेगुलर व्लॉगिंग करूँगी। यार मुझे भी आप लोगों की याद आती है, डेली आप लोगों से बातें करने की आदत है और आप की आदत है, इसी वजह से वो तो बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ मैं। और <laughs> क्या कर सकती हूँ मैं, बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ। और एक रूम में ना मुझे समझ में नहीं आता, इतना गलाठा है ये वाले रूम में, जहाँ पर मैं अभी एडिट भी कर रही हूँ और जहाँ पर हम लोग दिन भर रहते हैं मतलब बेडरूम में। आप बाद में देख लेना कि आजू बाजू में कितना ज़्यादा गलाठा है, मतलब एक रूम में क्या शूट करूँ वही समझ में नहीं आता। और किचन में है तो किचन भी अभी किचन का भी काम स्टार्ट होने वाला है एक दो दिन में, तो किचन भी अभी इंगेज हो जाएगी। अभी पता नहीं यार किचन का काम स्टार्ट होने के बाद मैं खाना कहाँ बना, और खाना मुझे बहुत जल्दी सुबह सुबह उठ के बनाना पड़ेगा और उसके बाद रात को सारी क्लीनिंग करने के बाद मुझे खाना बनाना पड़ेगा। तो वैसे बीच में तो किचन में जा नहीं सकते। इस तरह से अभी लाइफ चल रही है और इतना ज़्यादा हेडेक होता है कि आपको क्या बताऊँ ये पेंट सिलेक्ट करने में और सारी चक्कर में। और हम लोगों ने ना कोई आर्किटेक्ट नहीं रखा है, तो इसी वजह से हम लोगों को ही सब कुछ देखना पड़ रहा है। मतलब सब कुछ सिलेक्ट करके उनको बताना पड़ता है कि ये ये यहाँ पर टेक्सचर करो, ये वाला कलर यहाँ पे यूज़ करो, सब कुछ मुझे ही देखना पड़ रहा है कि ये ड्यूटी चले जाता है, इनको ड्यूटी का ही टेंशन बहुत ज़्यादा है। इसी वजह से वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने अपने ऊपर ले ली कि मैं करूँगी, उनको बताऊँगी और मैं मैं ही जो करना है मतलब सिलेक्ट वगैरह करना है, पेंट वगैरह सिलेक्ट करना है या जो कुछ डिज़ाइन वगैरह देनी है तो वो मैं ही करूँगी। तो उसका ना वो बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाता है कि यार मैंने जो डिज़ाइन दी है वो अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, या जो पेंट मतलब सिलेक्ट किया है, जो कलर शेड सिलेक्ट किया है वो अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा, क्योंकि एक बार लगाने के बाद तो वो निकलेगा नहीं, तो इसी वजह से वो टेंशन में आ जाती हूँ थोड़े। और बस वही चल रहा है अभी। और सब कुछ हो जाने के बाद आपके साथ शेयर करूँगी, मैं जल्दी से शेयर करना चाहती हूँ आपके साथ। और मैं भी सोच रही हूँ कि जल्दी से सारा कुछ हो जाए ताकि आपके साथ अच्छे से एक Home tour शेयर करूँ।
और अच्छे से फिर हम लोग क्लीन घर में रह पाए। क्योंकि ना ऐसे रहने की आदत नहीं है ना, तो इसी वजह से मुझे तो थोड़ी सी भी पहले धूल मिट्टी लगती थी पैरों को, तो जल्दी से मैं पोछा ले लेती हाथ में, बट अभी तो इतनी सारी धूल घर पे है तो अभी क्या कर सकते हैं, ऐसे ही रहने पड़ रहा है। और आप देख सकते हो पीछे भी गलाठा, आगे भी गलाठा, यहाँ वहाँ जहाँ देखो गलाठा ही गलाठा है, बट ऐसे ही रहना पड़ रहा है। सब कुछ सामान यहाँ पर ही ला के रख दिया है बेडरूम में। तो बस यही रीज़न है व्लॉगिंग नहीं करने का, डेली व्लॉग नहीं आ रहा है, यही बस रीज़न है उसका, बस कोई दूसरा कुछ रीज़न नहीं है। और हम लोग सब ठीक है, आप लोग कैसे हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इसके साथ ही इस व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। हमारा पिज़्ज़ा भी खाना हो गया है, बस अभी पिज़्ज़ा फिनिश करते हैं और इसके साथ ही इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं अच्छे से नए व्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को, और इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टा पे भी फॉलो कर देना। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में आपसे। Till then bye bye, take care and love you all.